इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि किसी भी परफेक्ट cube नंबर का Cube root एक सिंगल trick को यूज करके कैसे हम दो से तीन सेकेंड में ही फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इस तरीके का कुछ भी नंबर अगर आपको दिख जाएगा और Cube root फाइंड आउट करने के लिए कहे तो आप बस एक trick यूज करेंगे और उससे आप अपना आंसर इजीली फाइंड आउट कर लेंगे कम से कम टाइम में, और एग्जाम में अपने टाइम को भी आप बचा पाएंगे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिए और इस वीडियो को देखने के बाद डेफिनेटली आपको Cube root में कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये वो क्वेश्चंस हैं जिनके ऊपर हम प्रैक्टिस करेंगे कि कम से कम टाइम में इनका Cube root कैसे फाइंड आउट किया जा सकता है। But cube root find out करने से पहले हमें बेसिक पता होना चाहिए। वन का cube वन होता है, टू का cube एट होता है, थ्री का cube ट्वेंटी सेवन। ये बेसिक है बहुत ज़्यादा, ये सभी स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए, जब भी आप इन सब बड़े नंबर्स का Cube root इजीली कैलकुलेट कर सकते हो। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, इसमें हम स्टेप्स सीखेंगे कि कैसे हम स्टेप्स को इसके अंदर अप्लाई कर पाएंगे, और फिर उसके बाद इसमें सेम स्टेप को इसके अंदर थोड़ा फास्ट तरीके से जाएंगे, जिससे कम से कम टाइम में हम Cube root इजीली सीख जाएंगे। तो देखिए cube root of four nine one three, four nine one three, तो हम क्या करेंगे, इस राइट साइड से थ्री नंबर को पहले देखेंगे और थ्री नंबर में पहले देखें यहाँ थ्री लिखा है, थ्री लिखा है तो आप देखेंगे थ्री कहाँ पर है, यहाँ पर इसके अंदर आप थ्री देखेंगे, थ्री आपको यहाँ है, मतलब सेवन के cube में थ्री आता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि Cube root लेने के बाद जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे सेवन होगा, उसके यूनिट प्लेस पे क्या होगा, सेवन, मतलब यूनिट प्लेस पे यहाँ पे सेवन आएगा। फिर उसके बाद क्या हम करेंगे, ये थ्री नंबर को फिर हम छोड़ देंगे, ये फोर पे हमारी नजर होनी चाहिए। तो फोर अब देखेंगे फोर किसके बीच में आता है, वन और एट के बीच में फोर आता है, तो छोटा वाला लेंगे वन, वन के सामने यहाँ पे वन लिखा है तो हम यहाँ पे वन लिख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा सेवनटीन। मतलब सेवनटीन का cube होता है फोर नाइन वन थ्री, या आप ऐसे कह सकते हैं कि cube root of four nine one three is equals to seventeen. तो देखिए ये जो स्टेप्स हमने इस क्वेश्चन के अंदर लगाया है, सेम स्टेप्स को हम इसके अंदर अप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, यहाँ थ्री डिजिट लिखा है तो इसका यूनिट प्लेस सेवन है, सेवन हम देखेंगे कहाँ पे सेवन है, सेवन यहाँ पर है, मतलब इसका जो आंसर होगा उसके यूनिट प्लेस पे थ्री आएगा, तो यहाँ हम थ्री लिख देंगे और फिर थ्री यहाँ से थ्री डिजिट को छोड़ देंगे। फिर ये ट्वेल्व लिखा है, ट्वेल्व देखेंगे किसके बीच में आता है, ट्वेल्व एट और ट्वेंटी सेवन के बीच में आता है, तो छोटा वाला नंबर एट है, एट और ट्वेंटी सेवन में छोटा एट है, एट के सामने यहाँ टू लिखा है तो हम यहाँ टू लिख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। बस इतना ही करना है। फिर हम इस पे आएंगे तो यहाँ देखेंगे थ्री डिजिट लिखा है, तो यहाँ फाइव यूनिट प्लेस पे फाइव लिखा है, फाइव फाइव यहाँ पर है आपको, मतलब इसका जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे फाइव रहेगा, तो आप फाइव लिख देंगे यहाँ पे।
ये आप थ्री नंबर को यहाँ से थ्री डिजिट को छोड़ देंगे, फिर आपकी नज़र 42 पे होनी चाहिए। 42 फिर देखेंगे किसके बीच में आता है, 42 27 और 64 के बीच में 42 आता है। छोटा वाला नंबर 27 है, 27 के सामने 3 लिखा है तो आप यहाँ 3 लिख देंगे, बस आ गया आंसर। अब इससे आसान क्या चाहिए। यहाँ देखिए 193, तो यूनिट प्लेस पे 3 है, 3 आप देखेंगे कहाँ पे है, 3 यहाँ पर है, तो 3 के सामने 7 के cube में 3 है, तो यहाँ 7, मतलब इसका जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 7 आएगा। फिर यहाँ से 3 डिजिट को आप छोड़ देंगे, आपकी नज़र 185 पे होनी चाहिए। 185 किसके बीच में आता है, देखिए 185, 125 और 216 के बीच में आता है 185। तो छोटा वाला 125 है, 125 है मतलब यहाँ पे 5 लिखा है, तो आप 5 कर देंगे, आपका आंसर आ गया। इसमें देखिए 981 लिखा है, 981 यूनिट प्लेस पे 1 है, मतलब यहाँ पे 1, 1 का cube में ही 1 आता है, इसका मतलब इसका जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 1 आएगा। फिर आपकी नज़र इन तीनों पे होनी चाहिए, 226 पे, 226 देखेंगे किसके बीच में है, 226, 226, 216 और 343 के बीच में है, मतलब छोटा वाला 216 है, 216 छोटा है, तो 6 आपका यहाँ से 6 रखेंगे आप, 6 के cube में है। ओके, इसमें हम देखेंगे, इसमें आप देखिए 3 2 2 4 यूनिट प्लेस पे 4 लिखा है, यूनिट प्लेस पे यहाँ 4 है, तो 4 के सामने 4 के cube में है ये, तो आप क्या करेंगे यहाँ 4 लिखेंगे और फिर आपकी नज़र 405 पे होनी चाहिए। 405 किसके बीच में है, आप देखेंगे 343 और 512 के बीच में 405 है, तो 343 छोटा है, छोटे वाले के सामने 7 लिखा है, तो आप यहाँ 7 लिख देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। इतना इजी है। अब यहाँ देखिए 125 लिखा है, तो 125 में यूनिट प्लेस पे 5 है, यहाँ देखिए यूनिट प्लेस पे 5 है, मतलब 5 के cube में है, तो इसका जो आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 5 रहेगा। और वन सिक्स वन फोर लिखा है, वो किसके बीच में है, 512 और 729 के बीच में है, तो छोटा वाला नंबर 512 है, मतलब आपको 8 लेना है, 8 लेना है, आपको 8 ले लेंगे, आंसर आ गया। यहाँ देखेंगे 375 लिखा है, यूनिट प्लेस पे 5 है, तो यहाँ 5 5 के cube में है, मतलब इसका जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे 5 रहेगा। 857 देखिए किसके बीच में आता है, 857 यहाँ 729 और 1000 के बीच में आता है, छोटा वाला 729 है, उसके सामने 9 लिखा है, मतलब यहाँ 9 हो जाएगा, आ गया आपका आंसर। इसमें देखिए यूनिट प्लेस पे फोर लिखा है, फोर कहाँ पे है, फोर के cube में फोर है, यहाँ फोर है, फोर के cube में, तो इसका जो भी आंसर आएगा उसके यूनिट प्लेस पे फोर रहेगा। और जो बचा है वो देखिए वन वन टू फोर, मतलब ग्यारह सौ चौबीस किसके बीच में है, वन थाउजेंड और थर्टीन थर्टी वन के बीच में है। छोटा वाला वन थाउजेंड है, उसके सामने दस लिखा है, तो आप यहाँ दस लिखेंगे, एक सौ चार। तो इस तरीके से आप फास्ट तरीके से किसी भी नंबर का cube root इजीली कैलकुलेट कर सक-, कर सकते हैं। होप आपको ये trick समझ में आई होगी। दो चार क्वेश्चंस मैं आपको होमवर्क दूंगा, आप कमेंट में बताइए मुझे उसका आंसर। और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। और इस वीडियो को भी अपने फ्रेंड सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनका भी।